पिछले कुछ दिनों से बॉलीवुड की हालत बहुत खराब थी। पहले आरआरआर का ज्वार भाटा आया और तत्पश्चात केजीएफ के तूफ़ान ने तो बॉलीवुड की बखिया ही उधेड़ दी। एक भी फ़िल्म इन दोनों के समक्ष नहीं टिक पाई और एक समय तो बॉलीवुड खत्म के नारे गगन में गुंजायमान होने लगे। परंतु तभी कार्तिक आर्यन ने कहा,
बॉयज़ रिलैक्स रिलैक्स.
नमस्कार, स्वागत है आपका टीएफआई पर, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज़ मीडिया पोर्टल। और मैं अनिमेश पांडे आपको अवगत कराऊँगा कि कैसे कार्तिक आर्यन ने अपनी फ़िल्म से बॉलीवुड की डूबती नैया को सहारा दिया है और कैसे वह एक स्वनिर्मित superstar के रूप में उभरे हैं, जिसे बॉलीवुड के खान तो छोड़िए, करण जौहर जैसे नेपोटिज्म प्रेमी तक नहीं रोक पाए हैं। तो अविलंब आरंभ करते हैं। हाल ही में प्रदर्शित भूल भुलैया टू ने लोगों को अपने कंटेंट और अपने बॉक्स ऑफ़िस प्रदर्शन दोनों से ही चौंकाया है। अनीस बज़मी द्वारा निर्देशित ये फ़िल्म भूल भुलैया से प्रेरित एक स्टैंड अलोन रीमेक है, जिसमें प्रमुख भूमिकाओं में कार्तिक आर्यन, तब्बू, कियारा आडवाणी, राजपाल यादव, संजय मिश्रा इत्यादि है। इस फ़िल्म के ट्रेलर से सभी को लग रहा था कि इस फ़िल्म का कुछ नहीं होना और ये फ़िल्म भी बॉक्स ऑफ़िस पर औंधे मुँह गिरेगी, परंतु बॉक्स ऑफ़िस के आंकड़े देखकर सबका हाल कुछ ऐसा हो गया। हो भी क्यों ना, आखिर इस फ़िल्म ने सभी की आशाओं के विपरीत पहले ही वीकेंड में 55 करोड़ से अधिक कमा लिए थे, जो पिछले कई बॉलीवुड फ़िल्मों के लिए सर्वाधिक कलेक्शन थी। अब निसंदेह कोई बहुत बढ़िया मूवी तो नहीं थी, परंतु इसके लिए दो प्रमुख कारण थे। एक तो इस फ़िल्म का सरप्राइज़ फैक्टर, जिसकी आशा किसी को ना थी, और दूसरे कार्तिक आर्यन, जिन्हें दूसरा सुशांत सिंह राजपूत बनाने में बॉलीवुड के नेपोटिज्म प्रेमियों ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। वो कैसे? कार्तिक आर्यन तिवारी ना तो किसी बड़े खानदान से आते हैं और ना ही किसी बड़े एक्टर के संबंधी है। वो ग्वालियर से निकले एक प्रतिभावान एक्टर है, जिन्होंने अपने दम पर फ़िल्म उद्योग, विशेषकर बॉलीवुड में अपने लिए एक अमिट छाप छोड़ी। प्यार का पंचनामा से सिर्फ़ हमारे फ्यूचर मिर्जापुर वाले मुन्ना भैया ही नहीं, रज्जो भैया भी निकले थे, जिनका ये डायलॉग कौन भूल सकता है।
प्रॉब्लम यह है कि मैं चाहता हूँ मेरी लाइफ में कोई प्रॉब्लम ही ना हो, लेकिन अगर मेरी लाइफ में कोई प्रॉब्लम ना हो ना तो ये उसकी लाइफ की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है।
इसी फ़िल्म के सुपरहिट सीक्वल के पश्चात कार्तिक आर्यन ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। सोनू के टीटू की स्वीटी से लेकर पति पत्नी और वो जैसे फ़िल्मों के साथ कार्तिक आर्यन ने बिना किसी बड़े लीग और बिना किसी बड़े बैनर के सपोर्ट के फ़िल्म उद्योग में अपनी पहचान बना ली। लेकिन एक समय ऐसा भी था जब कार्तिक आर्यन को भी सुशांत की भांति बॉलीवुड में साइडलाइन करने का भरपूर प्रयास किया जा रहा था।
2021 में कार्तिक आर्यन और करण जौहर के बीच किसी बात को लेकर कहा सुनी हुई, जिसके पश्चात दोस्ताना टू के कास्ट पर पुनर्विचार करने की बात सार्वजनिक हुई। धर्मा प्रोडक्शंस ने इस अप्रत्याशित निर्णय के पीछे कोई ठोस कारण नहीं दिया, परंतु सूत्रों के हवाले से सामने आया कि धर्मा प्रोडक्शंस ने कार्तिक को उनके अनप्रोफेशनल व्यवहार के लिए निकाला था और वे दोबारा कभी कार्तिक के साथ काम नहीं करेंगे। अब यह और बात है कि कार्तिक आर्यन के साथ डील रद्द करने के कारण करण जौहर को कथित तौर पर 20 करोड़ का नुकसान हुआ।
अच्छा बात नहीं है।
<laughs> परंतु बात यहीं तक सीमित नहीं है। कार्तिक उन चंद अभिनेताओं में से एक हैं जो अपने सनातन संस्कृति का उपहास नहीं उड़ाते और सोशल मीडिया पर यदा कदा उसका समर्थन भी करते हैं, भले वो उसका ढिंढोरा ना पीटे। यह कैसे संभव है? इसके पीछे दो ट्वीट्स हैं जो इसकी तरफ इशारा भी करते हैं। उदाहरण के लिए कार्तिक आर्यन ने कोविड रिपोर्ट नेगेटिव आने के लगभग एक हफ्ते बाद एक गाड़ी खरीदी, जिसका वीडियो उन्होंने ट्विटर पर अपलोड किया। लेकिन उस वीडियो में सबसे खास बात यह थी कि उन्होंने पारंपरिक सनातनी की भांति एक नई वस्तु खरीदने पर उसका स्वागत स्वास्तिक से लेप लगाकर किया। अब कितने बॉलीवुड एक्टर ऐसा कर पाएंगे? लेकिन यही एक ट्वीट सुर्खियों में नहीं आया था। 2020 के अगस्त माह में कार्तिक आर्यन ने एक ट्वीट किया था जहां पर उन्होंने तरबूज खाते हुए अपनी फोटो अपलोड की और ट्वीट किया, आज ब्रेकफास्ट में सब्र का फल खाया, आप लोगों ने क्या खाया? तो इसमें क्या खास बात थी? संयोगवश जिस दिन उन्होंने ट्वीट किया था उसी दिन वर्षों बाद अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि परिसर के पुनरुत्थान के लिए भूमि पूजन समारोह आयोजित किया गया था। सदियों के बाद श्री राम के जन्मस्थल पर उन्हें समर्पित मंदिर का पुनर्निर्माण हो रहा था। वैसे मजे की बात, 5 अगस्त को तो कश्मीर से अनुच्छेद 370 भी तो हटा था ना।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
ऐसे में जो काम बॉलीवुड के बड़े-बड़े वंशवादी और मौसमी देशभक्त अक्षय कुमार ना कर पाए, वो एक आउटसाइडर यानी कार्तिक आर्यन ने कर दिखाया, जिनके ऊपर किसी भी बॉलीवुड या गॉडफादर का हाथ ना था। जिस प्रकार से उन्होंने बॉलीवुड के डूबते हुए मार्केट को संभाला है, उन्होंने मानो स्पष्ट संदेश दिया है।
अरे टेंशन नहीं लेने का, अपुन है ना।